हेलो गाइस, आज आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल सॉल्यूशन प्रोग्रेस में। आज हम स्टार्ट करेंगे इकोनॉमिक्स। इसका फर्स्ट टॉपिक है बार्टर सिस्टम। ठीक है, अब देखिए, जब पैसों का आविष्कार नहीं हुआ था तब भी लोग आपस में व्यापार करते थे। ये बात है आदिकाल की या पाषाण काल की, है ना, बहुत पुरानी बात है, जब उस टाइम पे करेंसी नहीं थी, लेकिन लोग आपस में ट्रेड करते थे। कैसे करते थे? जिस मान लीजिए मेरे पास टमाटर हैं और आपके पास गेहूं हैं, तो हम आपस में एक्सचेंज कर लिया करते थे। ठीक है, तो टमाटर के बदले गेहूं अदला बदली करते हैं। People used to trade with each other even before money was invented. वस्तु विनिमय प्रणाली। People used to trade with each other even before money was invented. ठीक है, तो मान लीजिए मेरे पास आधा किलो टमाटर हैं और आपके पास दो किलो गेहूं हैं। आपको ज़रूरत है टमाटर की और मुझे ज़रूरत है गेहूं की, तो हम आपस में एक्सचेंज कर लेंगे। ठीक है, तो ये हमारा ट्रेड हो गया और ये जो हमने सिस्टम अपनाया, अप्लाई करा, वो हमारा हो गया बार्टर सिस्टम। अब इसके बेनिफिट क्या क्या हैं? तो इसके बेनिफिट ये होते थे कि भाई जाली नोट का कोई ख़तरा नहीं होता था, है ना। मान लीजिए किसी ने फर्जी नोट बना दिए, किसी क्रिमिनल ने नकली नोट बना दिए, फेक नोट बना दिए, और उससे बच जाएंगे। ठीक है, उससे बस। और नंबर दो फ़ायदा क्या होता था, अब जैसे मान लीजिए हमें आपस में ट्रेड करना है, हमें इराक से क्रूड ऑयल चाहिए और हमारे पास वीट है तो हम वो दे देंगे, यानी कि उन उनसे ऑयल मंगवा लेंगे और हम उन्हें वीट दे देंगे। तो इसमें भी करेंसी का कोई झंझट नहीं है ना, करेंसी की कोई ज़रूरत नहीं। विदेश व्यापार बहुत आसान, एक हाथ एक एक हाथ सामान दो और दूसरे हाथ सामान लो, इस तरीके का। और क्या बेनिफिट होता था, जैसे रुपये डॉलर का क्या विनिमय दर चल रहा है, कोई मगज़मारी नहीं। अब मान लीजिए कभी डॉलर पिचहत्तर रुपये, कभी अस्सी रुपये, तो ये कम ज़्यादा होता रहता है, इसकी वजह से दिक्कत होती है, वो भी दिक्कत ख़त्म। बस एक बार ये फिक्स कर दिया कि भाई आधा किलो टमाटर में दो किलो गेहूँ मिल रहे हैं, तो वो फिक्स हो गया आपका। तो इन सिस्टम से बचा जा सकता था। अब देखिए इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। अब प्रॉब्लम कब आती है, अब मान लीजिए भाई मुझे गेहूं नहीं चाहिए टमाटर के बदले, या सामने वाली पार्टी को टमाटर के बदले गेहूं के बदले टमाटर नहीं चाहिए, है ना, उन्हें आम चाहिए या उन्हें एप्पल चाहिए मुझ, तो यहाँ पर फिर हम कस्टमर को ढूंढते हैं।
या हम सेलर को ढूंढेंगे कि भाई कोई मेरी, कोई ऐसा सेलर हो जो मुझे एप्पल दे दे और कोई ऐसा कस्टमर हो जिसे मैं गेहूँ दे दूँ। तो यानी कि ये सब ढूँढने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी, टाइम ख़राब होता था, इसमें एनर्जी ख़राब होती थी, है ना। और और भी बहुत ज़्यादा कुछ नुकसान है इसके लिए। ठीक है, तो ये इसकी लिमिटेशन है। Trade not possible without double coincidence of wants, आवश्यकताओं का दोहरा संयोग नहीं होगा तो व्यापार नहीं हो सकता। Give you my wheat for your tomatoes, मुझे गेहूँ के बदले टमाटर चाहिए। Number second, no I want exchange tomatoes with mangoes, मुझे गेहूँ नहीं आम चाहिए। तो ये दिक्कत हो गई, है ना। अगर फर्स्ट वाली कंडीशन होती है तो ठीक है, लेकिन सेकंड वाली कंडीशन में एक्सचेंज के बदले गेहूँ नहीं चाहिए बल्कि आम चाहिए, तो उसमें दिक्कत हो गई। या थर्ड कंडीशन ऐसे हो सकती है, I want to exchange tomato with apple. ठीक है, तो इसे हम बोलेंगे बार्टर सिस्टम्स। ठीक है, तो बार्टर सिस्टम के फ़ायदे क्या हैं? इसके लाभ ये हैं कि भाई फ़ॉरेन एक्सचेंज की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फेक करेंसी नहीं बनने की। और लेकिन इसके नुकसान क्या हैं? इसके नुकसान ये हैं, trade not possible without double coincident of wants, आवश्यकताओं का दोहरा संयोग नहीं होगा तो व्यापार असंभव है। नंबर दो नुकसान, ढूँढने ढूँढने का लागत खर्च ज़्यादा ज़्यादा होता है, क्योंकि दस और जगह ढूँढने जाना होगा, है ना, एक जगह से दूसरी जगह, तीसरी जगह, चौथी जगह, इतनी देर में तो अपना सामान ही ख़राब हो जाएगा, इतने पैसे लग जाएँगे, है ना। अब मतलब मान लीजिए एक जगह से दूसरी जगह हम ट्रेन से जा रहे हैं या किसी और वाहन से जा रहे हैं, अब एक एक टमाटर अगर हम वहाँ देते जाएँगे तो वो तो टमाटर ही सब ख़त्म हो जाएँगे सिर्फ ढूँढने में ही। या नुकसान एक और हो सकता है, लॉस ऑफ वैल्यू, जो चीज़ है, जो टमाटर है वही ख़राब हो जाएँगे ढूंढते ढूंढते। हम कस्टमर को जब तक ढूंढेंगे, देखा तो टमाटर ही ख़राब हो गए, या जो चीज़ हम बेच रहे हैं, जो चीज़ हम एक्सचेंज करने वाले हैं वही चीज़ ख़राब हो गई। तो ये सब इसकी प्रॉब्लम्स हैं। अब इसका सॉल्यूशन क्या है? मनी सॉल्व द प्रॉब्लम. अब इसका सॉल्यूशन है करेंसी, मनी, है ना। I want to exchange tomato with mangoes, मुझे गेहूँ नहीं आम चाहिए। अब आप कुछ भी लो, गेहूँ लो, आम लो, एप्पल लो। अब मान लीजिए मेरे पास गेहूँ है, अब मैंने गेहूँ को बेच दिया, मुझे मिल गए पैसे, अब मैंने पैसों से टमाटर खरीद लिए। या दूसरी कंडीशन ऐसी हो सकती है, मेरे पास टमाटर हैं, अब टमाटर को मैंने बेच दिए तो मुझे करेंसी मिल गई, मनी मिल गई, अब मनी से मैंने आम खरीद लिए।
तो मनी या currency is a solution this systems. ठीक है, तो यानी कि मनी सिस्टम एनकरेज स्पेशलाइजेशंस या डिवीज़न ऑफ लेबर, श्रम विभाजन को प्रोत्साहन देती है। कैसे? अब जैसे आपने मधुमक्खी का छत्ता देखा होगा, मनी कॉम देखा होगा, तो वहाँ पर एक आपको क्वीन भी देखने को मिलेगी, है ना, जो मधुमक्खियों की रानी होगी। वहाँ पर आपको सोल्जर्स भी देखने के लिए मिलेंगे जो उसकी वहाँ की रक्षा करेंगे। वहाँ पर आपको वर्कर भी देखने के लिए मिलेंगे जो वहाँ के लिए काम करेंगे, उस छत्ते के लिए काम करेंगे। आपको जो वस्तु या सेवा पैदा करनी आती है उसे पैदा करो और उसके बदले में पैसा कमाओ। उन पैसों की मदद से मनचाही चीज़ खरीदो। This is a solution, this is the best solution. ठीक है, ठीक है, तो इसके अंदर क्या हो गया, इसके अंदर डिवीज़न ऑफ लेबर हो गया। अब हर कोई हर काम नहीं कर सकता। जैसे मान लीजिए किसान है वो गेहूँ उगाएगा, कोई वर्कर है तो गाड़ी के गाड़ी को तैयार करेंगे, और कोई मान लीजिए कोई प्रोफेशनल वर्कर है तो वो अपना कंपनी में बैठ के काम करेंगे, जॉब करेंगे। ठीक है, तो इस इस सिस्टम की यही दिक्कत है बार्टर सिस्टम की। Barter system does not encourage specialisations, division of labour, श्रम विभाजन को प्रोत्साहित प्रोत्साहित नहीं करता, श्रम विभाजन को प्रोत्साहित नहीं करती है ना। अब जैसे मान लीजिए कोई महिला है, है ना, सॉफ्टवेयर डीवीडी डेवलपर है, उन्होंने डीवीडी बनाया किसी गाँव में। अब वहाँ पर वो अपने डीवीडी की वहाँ पर रिक्वायरमेंट नहीं है, ज़रूरत नहीं है। अब वो उसे बेचेंगी तो कोई लेने का नहीं, यानी कि कोई अगर वो उसे एक्सचेंज करना चाहेंगी तो कोई एक्सचेंज नहीं करने का। उन्हें मान लीजिए गेहूँ की आवश्यकता है तो कोई गेहूँ नहीं लेने का। तो प्लीज़ बार्टर में फाइव के जी वीट, अब मान लीजिए उन्हें चाहिए फाइव के जी वीट अपने इस डीवीडी के बदले। Else my children will die of starvations, मेरी सॉफ्टवेयर डीवीडी के बदले में गेहूँ बेचो वरना मेरे बच्चे भूखे मर जाएँगे। तो ऐसे मतलब, लेकिन उनके पास तो, उन्हें तो गेहूँ, उसे उन्हें तो डीवीडी की ज़रूरत ही नहीं है। तो इससे क्या होगा, इससे इससे जो है हमारे जो जो हम मतलब श्रम विभाजन को प्रोत्साहित करते हैं उसे हम प्रोत्साहित नहीं कर पाएँगे, है ना। उस पर कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं निगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, कोई ना कोई, ठीक है।
तो अब वो महिला क्या सोचेगी? तो वो ये सोचेगी अब मैं ये सॉफ्टवेयर डेवलपर का काम छोड़ती हूँ, अब मैं फार्मर फार्मर का काम शुरू करती हूँ, कम से कम मुझे और मेरे बच्चों को गेहूँ तो मिलेंगे, है ना, कम से कम मेरे बच्चे भूखे तो नहीं मरने के। ऐसे सॉफ्टवेयर डेवलपर बनकर क्या फ़ायदा जिसमें अपना पेट भी ना भरे। तो एक तो फार्मर पहले ही हैं, अब जो सीडी डेवलपर है, डीवीडी डेवलपर है, अब वो भी फार्मर बन जाएँगी, यानी कि पहले भी फार्मर हैं अब भी और फार्मर बन जाएँगी, तो यानी कि सब, सब जगह फार्मर फार्मर्स हो जाएँगे। अब इससे इम्पैक्ट पड़ेगा स्पेशलाइजेशन कोई करने का नहीं, है ना, डिवीज़न ऑफ लेबर होने का नहीं। जब ये सारा इम्पैक्ट पड़ेगा तो ये सब चीज़ें फिर आगे ग्रोथ हो नहीं पाएगी, इकोनॉमिक्स बढ़ नहीं पाएगी, तो बहुत सारी चीज़ों पे इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। तो सब वीट, मिल्क और ये शुगर वगैरह यही सब चीज़ें अपना इसकी ही फार्म फार्मेंसी करेंगे, यानी कि इसी की खेती वगैरह करेंगे। और कोई नीट का एग्ज़ाम, यूपीएससी का एग्ज़ाम या और तरीके का डेवलपर वगैरह बनने की कोई सोचने का भी नहीं, है ना। तो that is a problem this barter systems, everyone doing same type of work. तो तो ये डिफरेंट रहेगा बार्टर सिस्टम में और मनी सिस्टम में। बार्टर सिस्टम में सब लोग एक ही तरीके के हो जाएँगे, है ना, सब खेती करेंगे, सब अपने बगीचे में रहेंगे, सब अपनी खेती करेंगे, सब अपने खेतों पे रहेंगे, सब कोई मिल्क, कोई दूध, कोई गेहूँ, कोई टमाटर, कोई आलू, ये सब चीज़ों का, ये सब इन सब चीज़ों की खेती करेंगे। लेकिन स्पेशलाइजेशन में यानी कि मनी सिस्टम में, मनी सिस्टम में सब अलग अलग फैक्टर्स में लोग जाएँगे। किसी को इंजीनियर बनना होगा, किसी को डॉक्टर, किसी को गवर्नमेंट जॉब, यानी कि सब अलग अलग सेक्टर में जाएँगे, क्योंकि उनके पास मनी सिस्टम है, उनका टाइम वेस्ट नहीं हो रहा, उनकी एनर्जी इतनी वेस्ट नहीं हो रही, उनके पास मनी है, वो कुछ भी चीज़ खरीद सकते हैं या कुछ भी चीज़ बेचकर वो मनी ले सकते हैं। तो ये डिफरेंट है मनी सिस्टम में एंड बार्टर सिस्टम में। अब नेक्स्ट टॉपिक है necessity is the mother of invention, आवश्यकता आविष्कारों की जननी है। अब मान लीजिए हॉर्स कैरिज है, यानी कि हॉर्स राइडिंग, हॉर्स, ठीक है, हॉर्स कैरिज, तो ये जो सवारी होती थी, जब हम हॉर्स के ऊपर सवारी करते थे एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, तो उसमें क्या क्या दिक्कत होती थी? एक तो वो स्लो होती थी, बम्पी होती थी, उसके अंदर कोई स्प्रिंग वगैरह नहीं होते थे, टेम्परेचर कंट्रोल नहीं कर सकते, कोई एसी वगैरह कुछ नहीं, सिक्योरिटी ऑफ लेगेज का इशू, यानी कि कोई भी कभी भी कुछ भी उठा कर लेके जा सकता है, बैग वगैरह कुछ भी उसमें से, उसमें कोई सिक्योरिटी नहीं है। पहले लोग घोड़ी गाड़ी टांगे में प्रवास करते थे, लेकिन उसमें बहुत सी दिक्कतें थीं। तो इन सब का सॉल्यूशन क्या निकला फिर? अब इन इन सब चीज़ों से सॉल्यूशन निकला कार, यानी कि इनकी जगह ले ली कार ने, गाड़ी ने। अब इसमें स्लो का कोई दिक्कत नहीं, यानी कि अब आप कार को आप तेज़ी से भगा सकते हैं, तेज़ी से चला सकते हैं, बम्पी, इसमें बम्पी कम होते हैं और टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं। एसी भी, एसी का भी इसके अंदर कार के अंदर सिस्टम होता ही है। सिक्योरिटी ऑफ लगेज चारों तरफ से पूरी पैक हो जाती है, आपने उसके अंदर सामान रख रखा है तो वो भी उसका उसके अंदर सिक्योर हो गया। तो कार वॉज इन्वेंटेड, ठीक है, तो कार वॉज इन्वेंटेड। अब आप पूछिए कार का काम क्या है, तो कार का काम प्राइमरी फंक्शंस, प्राथमिक कार्य, स्पीडी ट्रांसपोर्ट एक तो ये, और सेकेंडरी फंक्शन देखें इसका तो कंफर्ट है, कंफर्ट है, एसी रहता है इसके अंदर, है ना, आप टेम्परेचर बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, सिक्योरिटी है, ठीक है। तो limitation of barter system gave birth to money system, वस्तु विनिमय प्रणाली की मर, मर्यादाओं ने, है ना, पैसों को जन्म दिया। यानी कि जब इसका बार्टर सिस्टम की लिमिटेशंस हमें दिखाई दी तो फिर पैसों को हमने मनी बनाई, करेंसी बनाई। बार्टर सिस्टम प्रॉब्लम्स क्या क्या थी? Double coincident of wants, number दो division of work, number third loss of value of perishables, यानी कि अब मान लीजिए हम टमाटर बेच रहे हैं, मिल्क बेच रहे हैं, अब जब तक हमने उन्हें बेचा या बेचने की सिचुएशन में आए, जब तक वो ख़राब हो गए, जब तक कस्टमर मिला तो जब तक चीज़ ख़राब हो गई। तो ये तीन इसके बहुत ज़्यादा नुकसान वाली चीज़ें थी, जो प्रॉब्लम वाली चीज़ें थी। फिर इससे इन्वेशन इन्वेंशन किसका होता है? मनी का। मनी वॉज इन्वेंटेड, पैसों को जन्म दिया।
तो इसमें कौन कौन से फंक्शन थे? इसके भी कुछ फंक्शन थे, जैसे प्राइमरी फंक्शंस, सेकेंडरी फंक्शन या कॉन्टीजेंट फंक्शंस।
ये क्या कहना चाहता है वो भी।
अब हम बात करते हैं मनी की। तो मनी आपको फिजिकल मिलेगी या डिजिटल मिलेगी, कॉइन या note that can measure value, मूल्य नाप सकता है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए कोई ये दो फीट का बच्चा है, एक ये तीन फीट के हैं और ये चार फीट का है। पैसा वो चीज़ है, पैसा जो है वो चीज़ है जो भौतिक या डिजिटल सिक्के या नोट के स्वरूप में है, मूल्य नाप सकता है, ठीक है। मेजरमेंट टाइप, अब हम इनको क्या करते हैं, मेजरमेंट करते हैं, इन्हें नापते हैं। अब अब देखें, जैसे मान लीजिए पंद्रह रुपये का एक टी कप है, तीस रुपये में दो टी कप है, फोर्टी फाइव रुपये में थ्री टी कप है, है ना। तो अब मैं इसे सेंटीमीटर में या फिट में नहीं नाप सकता, ठीक है। तो मैं इसका जो मेजरमेंट टेप करूँगा वो किसमें करूँगा, फिफ्टीन रुपीज़ में, थर्टी रुपीज़ में या फोर्टी फाइव रुपीज़ में, ठीक है। इसे हम मीटर में या सेंटीमीटर या फिट में तो नहीं नाप सकते। तो इसका जो मेजरमेंट टेप हो गया, यानी कि इसका जो मेजरमेंट कर लिया वो इसके लिए हो गया एक कप के लिए पंद्रह रुपये, दो कप के लिए तीस रुपये, तीन कप के लिए पैंतालीस रुपये। तो मनी क्या है? मनी फिजिकल और digital coins note that can measure value, ठीक है। तो यानी कि ये कॉइन और नोट हैं जो ची-, किसी भी चीज़ की मेजर वैल्यू के काम आता है, है ना, मूल्य नाप में काम आता है। पैसा वो चीज़ है जो भौतिक या डिजिटल सिक्के या नोट के स्वरूप में है, मूल्य नाप सकता है। अब जैसे मान लीजिए कोई लेबर होता है, है ना, तो हम उससे हम कहते हैं भाई ये तीन सौ रुपये पर आवर किसकी मजदूरी है, या, या कोई ज़मीन होती तो हम कहते हैं भाई ये एक हज़ार रुपये रेट के हिसाब से पर स्क्वायर फीट इसका रेट है, इसके अकॉर्डिंग है। तो मेज़रमेंट जो है सबके अलग-अलग हिसाब से है, ठीक है। अब मान लीजिए लेबर है तो अगर हम उनका मनी सिस्टम देखें, मेज़र करें तो वो वेज में होता है। कैपिटल है तो इंटरेस्ट डिवाइडेंड के रूप में मिलेगा। लैंड है तो रेंट पर स्क्वायर फीट प्राइस के अकॉर्डिंग उनको मेज़र किया जाएगा। कोई कंपनी है तो उसका जो मेज़र होगा प्रॉफिट लॉस के अकॉर्डिंग होगा। कोई गवर्नमेंट है तो बजट के अकॉर्डिंग होगा। और कोई कंट्री है तो उसका देखा जाएगा इंपोर्ट, एक्सपोर्ट और जीडीपी। ठीक है, अब जैसे मान लीजिए मैं मैं को एक लाख रुपए इंटरेस्ट पे देता हूँ, ठीक है, तो एक लाख रुपए देता हूँ तो जो उसके ऊपर जो मिलेगा वो इंटरेस्ट होता है। और मान लीजिए अगर मैं शेयर ख़रीदता हूँ तो उस पर डिविडेंड मिलेगा, ठीक है, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। तो मनी का मेजर काम क्या है? मनी का मेजर काम है मेज़र ऑफ वैल्यू, यानी कि मूल्य का माप बताना, है ना, वैल्यू बताना। अब जैसे ग्राम को हम वेट में कहते हैं, वेट में नापते हैं, मिलीलीटर को वॉल्यूम में, और रेट, रेट यानी कि वैल्यू बताता है किसी भी चीज़ काम की वैल्यू, उसके उसके अकॉर्डिंग उसे प्राइस मिलते हैं। तो इसका मेजर काम यही है, मेजरमेंट करना, मेज़र करना, वैल्यू बताना, मनी का काम है ये, ठीक है, पैसों का काम, ठीक है। तो मनी ये काम कर सकता है, कैसे कर सकता है? अब मान लीजिए एक मीटर में सौ सेंटीमीटर है, है ना, तो दो सौ, अब मान लीजिए दो हज़ार रुपये में कितने नोट हैं? पाँच सौ के चार नोट हैं। या अगर मैं कहूँ भाई एक रुपया है तो एक रुपये में कितने पैसे हैं? सौ पैसे हैं। तो लाइक, तो मनी जो है क्या कर देती है, इसे डिवाइड कर देती है, डिवाइजेबल, ठीक है। तो सेकंड मेथड है इसका, सेकंड प्राइमरी फंक्शंस। अब ये क्या है सेकंड फंक्शन? सेकंड फंक्शन है मनी का मीडियम ऑफ एक्सचेंज, ट्रांजैक्शन जो हम करते हैं, ठीक है, यानी कि एक ये माध्यम है। माध्यम कहते हैं, अब मेरे पास मान लीजिए मैंने टमाटो की फसल लगाई है ना, फिर मैंने उसे सेल करा, मुझे पैसे मिल गए। अब मैं चाहे उसका गेहूँ खरीदूँ या मैंगो खरीदूँ, कुछ भी खरीदूँ, है ना। और मान लीजिए मैं टमाटो से वीट ले रहा था तो वो बार्टर सिस्टम हो रहा था, लेकिन इन्हें मेज़र करने के लिए इनके जो बीच में जो माध्यम आया वो क्या है? मनी, जिनने दोनों को मतलब दोनों के बीच में माध्यम आ गया। अब चाहे टमाटो को बेच के मैं पैसे लेकर वीट खरीदूँ या मैंगो खरीदूँ, लेकिन जब मैं टमाटो से डायरेक्ट वीट खरीद रहा था तो वो बार्टर सिस्टम हो रहा था, ठीक है।
अब मनी के कुछ फंक्शन हैं, जैसे money is hard to counterfeit, है ना, यानी कि इसका डुप्लीकेट बनाना बहुत मुश्किल है, ड्यूरेबल है, पोर्टेबल है, एक्सेप्टेबल है। अब आप कन्याकुमारी से कश्मीर तक आप कहीं पर भी मनी को ले आ सकते हैं, ये सब जगह पूरे इंडिया में एक्सेप्टेबल है, जो इंडिया की करेंसी है। तो ये इसके बेनिफिट हैं। अब मनी भी दो तरीके की हो गई, वाइट मनी, ब्लैक मनी। अब वाइट मनी क्या होती है? ट्रांजैक्शन डिक्लेयर टू गवर्नमेंट, यानी कि जो आपने ट्रांजैक्शन करी है, अगर आपने शो कर दी, दिखा दी गवर्नमेंट को, तो आपका सफ़ेद धन है। सफ़ेद धन जो सरकार से छुपाया नहीं जाता है, है ना, यानी कि जो जो हमने डिक्लेयर कर रखा है, जो हमने दिखा रखा है सरकार को, तो वो हमारी वाइट मनी हो गई। लेकिन दूसरी चीज़ आती है black money. Black money not declare to income tax, GST authorities, यानी कि जो हम, जिसका हम इनकम टैक्स नहीं देते, जीएसटी वगैरह नहीं देते, यानी कि जो हमने डिक्लेयर कर ही नहीं रखी गवर्नमेंट के सामने, दिखा ही नहीं रखा, उसे हाइड कर रखा है, छुपा रखा है। काला धन जो सरकार से छुपाया जाता है, काला धन उसे कहेंगे जो सरकार से छुपाया जाता है, है ना। ठीक है, तो मनी के कौन कौन से फंक्शन है? एक तो है मेज़र ऑफ वैल्यू, ठीक है, वैल्यू बताना किसी भी चीज़ की, डिवाइजेबल, डिविजेबल या फंजाइबल, ठीक है, और नंबर दो मीडियम ऑफ एक्सचेंज, ट्रांजिक्शंस, ये दो फंक्शन है मनी के। ठीक है, अब देखो बार्टर, बार्टर लिमिटेशन थी, इसलिए हमने मनी, मनी को ईजाद किया, यानी कि मनी आई उसकी जगह। इसके कुछ प्राइमरी फंक्शन है, सेकेंडरी फंक्शन है। अब मान लीजिए कोई एक एग्जांपल लेते हैं हम डीवीडी का, डीवीडी। अब इसका जो प्राइमरी फंक्शन है, प्राथमिक है, वो फंक्शन क्या है इसका? प्राइमरी फंक्शन है इसका डाटा का स्टोरेज करना, ठीक है। अब मान लीजिए हम प्रोवाइडर, प्रोवाइडर हैं ऑफ म्यूज़िक, यानी कि म्यूज़िक को प्रोवाइड करते हैं, तो वो क्या हो जाएगा, एम पी थ्री हो जाएगा। और अगर हम उससे कोई एंटरटेनमेंट चीज़ देखते हैं तो वो हो जाएगा एम पी फोर। या हम उससे एजुकेशन से रिलेटेड पी डी एफ रखते हैं तो हो जाएगा पी डी एफ के लिए। तो यानी कि एक ही चीज़ है लेकिन उसके फंक्शंस अलग-अलग है। वो डेटा को स्टोरेज कर रही है, बेसिक फंक्शन उसका ये है, लेकिन हम उसका अलग-अलग तरीके से यूज़ कर रहे हैं।
इसी तरीके से मनी, जब मनी आई, करेंसी आई, तो सिर्फ उसके दो मेजर फंक्शन थे, मेजर ऑफ वैल्यू और मीडियम ऑफ एक्सचेंज। अगर हम बात करें मेजर ऑफ वैल्यू की, तो हम वेट को ग्राम में मेज़र कर रहे थे, नाप रहे थे, वॉल्यूम को एमएल में और वेज को रेट में, प्राइस में, ठीक है। तो ये तो था मेज़र ऑफ वैल्यू। और मीडियम ऑफ एक्सचेंज क्या था? अब जैसे मान लीजिए हमें टमाटोज़ सेल करने हैं, तो टमाटोज़ हमने सेल करे और फिर हमने उससे मनी मनी अर्न करी। फिर हमने उसी पैसों से फिर हमने वीट ख़रीदा। तो बीच में जो माध्यम बना, बीच में जो मीडियम बना, वो बन गई करेंसी, यानी कि पैसे, मनी। वो बीच में बीच में उसने मीडियम का वर्क करा, माध्यम का काम करा, जिससे हमने एक चीज़ से दूसरी चीज़ एक्सचेंज कर पाए। हमने हम हमने टमाटो बेचा, टमाटर बेचा और गेहूँ खरीद लिए। पहले बेचे जब मनी मिली, और जब हमने ख़रीदा जब हमने मनी दी, तो ये माध्यम बन गया। This is a primary function of money, ठीक है। अब देखिए इससे क्या इफ़ेक्ट पड़ा, इससे क्या हुआ। हम मान लीजिए कोई सोल्जर है या कोई टीचर है, है ना। अब कोई टीचर है, मान लीजिए उन्हें दो लाख रुपए पर मंथ मिल रहे हैं, ठीक है। अब उसे वो कहीं ना कहीं स्टोर करके रख देंगे, है ना। आज मान लीजिए आज उन्हें यूज़ मतलब काम, उन्हें आज ज़रूरत नहीं है, मान लीजिए कुछ टाइम बाद उन्हें उस पैसों की ज़रूरत पड़ी तो वो वहाँ से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो store of value, salary saving, तो जिसे हम स्टोर करके रख रहे हैं तो हम उसे सैलरी कह रहे हैं, यानी कि अपनी सैलरी को एक जगह रख रहे हैं तो हम उसे कह रहे हैं सेविंग करना, यानी कि, है ना। तो हमने उसे अपना एक मनी को, दो लाख रुपया मनी जो आ रही थी उसमें से एक लाख रुपया हमने सैलरी को, अपनी सैलरी को सेविंग करके रख दिया, यानी कि उसे हमने कह दिया सेविंग अकाउंट। अब ऐसी मान लीजिए कोई किसान है, ठीक है, जो अपनी मजदूरी को अपनी एक जगह इकट्ठा कर रहा है, है ना, सेविंग कर रहा है। आपने जो मजदूरी की उसके मूल्य मूल्य का आप संचय कर सकते हैं पैसों के रूप में, है ना, अपना उसे संचय कर सकते हैं, रख सकते हैं, ठीक है। तो हमने अपनी मनी एक जगह सेव कर दी, वो शो हो रही है सरकार की नज़रों में, यानी कि वो डिक्लेयर हुई हुई है, शो हुई हुई है, दिख रही है, तो कोई दिक्कत नहीं, वो आपकी वाइट मनी होगी। लेकिन जब हम अपनी मनी को छुपा देते हैं, है ना, यानी कि उसे डिक्लेयर नहीं करते, उसे गवर्नमेंट में शो नहीं करते गवर्नमेंट के सामने, तो वो आपकी कहलाती है ब्लैक मनी। यानी कि busy hiding profit in cash under his pillow, not declaring in IT या जीएसटी ऑथोराइट्स। ठीक है, तो हम उसका जीएसटी नहीं देते या उसका टैक्स वगैरह नहीं देते, तो वो आपकी ब्लैक मनी होगी। ठीक है, तो सेकंड फंक्शन ये इसका ये हो सकता है, मान लीजिए आप कश्मीर में कोई सोल्जर हैं और आपको एक लाख रुपए मिलता है, तो आप उस मनी को अपनी फैमिली में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ठीक है, तो ट्रांसफ़र ऑफ वैल्यू कहीं पर भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपनी फैमिली को, अपने दोस्तों को, जिससे भी। ठीक है, तो उसे हम बोलेंगे ट्रांसफ़र ऑफ वैल्यू। तो पहला फंक्शन क्या था? स्टोर ऑफ वैल्यू, जो हम स्टोर कर रहे थे बैंक में, किसी भी बैंक के अंदर, जिसे हम शो कर रहे थे वो हमारी वाइट मनी, जिसे हम शो नहीं कर रहे थे, हाइड कर रहे थे, वो ब्लैक मनी। नंबर दो, ट्रांसफ़र ऑफ वैल्यू, हम अपनी मनी को कहीं पर भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह भेज सकते हैं, यानी कि संचय किए हुए मूल्य को दूसरी जगह भेज भी सकते हैं। अब मान लीजिए suppose that want to buy iPhone, अब मान लीजिए कोई कस्टमर है जो आईफोन ख़रीदना चाहता है, वो सत्तर हज़ार का है, बट इतने पैसे नहीं है किसी के पास, है ना, but I don't have that much money, इतनी मनी नहीं है, है ना। तो जब उसके पास इतनी मनी नहीं है तो वो क्या करेगा, वो कस्टमर लो क्या नाम है बैंक में जाएँगे और वहाँ से लोन लोन लेंगे। मान लीजिए उन्होंने बीस परसेंट के इंटरेस्ट के हिसाब से लोन ले लिया दो साल का, ठीक है, तो बैंक ने उसे सत्तर हज़ार दे दिए, लेकिन सत्तर हज़ार के बदले उस पर चौदह परसेंट का इंटरेस्ट और लग गया, यानी सॉरी बीस परसेंट का इंटरेस्ट और लग गया। बीस परसेंट का इंटरेस्ट यानी कि चौदह हज़ार रुपये और ज़्यादा देने पड़ेंगे उन्हें। लिए उन्होंने सत्तर हज़ार, अब उन्हें कितने देने पड़ेंगे, चौरासी हज़ार रुपये, है ना। अब चौरासी हज़ार रुपये कितने महीने में दे सकते हैं, चौबीस महीने में। चौबीस महीने की उन्होंने ई एम आई बनवा ली, किस्त बनवा ली, पर मंथ तीन हज़ार पाँच सौ रुपये का इंस्टॉलमेंट हो गया पर मंथ का। अब हर महीने तीन हज़ार पाँच सौ रुपये देने हैं और इसके अकॉर्डिंग चौबीस महीने में चौरासी हज़ार बैठेंगे, यानी कि सत्तर हज़ार लिए और चौदह हज़ार रुपये ज़्यादा देकर चौरासी हज़ार रुपये उन्होंने बैंक को दिए। ठीक है, ठीक है, तो पहला हो गया आपका स्टोर ऑफ वैल्यू यानी कि एस, दूसरा हो गया ट्रांसफ़र ऑफ वैल्यू यानी कि टी, और थर्ड है आपका money work as standard of deferred payments, यानी कि जैसे मैंने अभी आपको लोन का एग्जाम्पल दिया कि उन्होंने लोन लिया और अपने लोन लेकर उन्होंने बाइक वगैरह या मोबाइल वगैरह कुछ भी ख़रीदा और उसके ऊपर इंटरेस्ट दिया। ठीक है, तो ये आपका तीन तरीके हो गए, तो इसे हम बोलेंगे S T D, S T D. अब नेक्स्ट टॉपिक आता है money help mobilising factor of production, उत्पादन के कारकों को जुटाने में मदद करता है पैसा। अब जैसे मान लीजिए मुझे एक बंगला बनाना है बहुत बड़ा, ठीक है, तो इसमें फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कौन कौन से होंगे। नंबर फर्स्ट, अब मुझे बहुत बड़ा सा लैंड चाहिए, है ना, स्क्वायर फीट में। अब मान लीजिए वो पाँच हज़ार रुपये स्क्वायर फीट लैंड है। नंबर सेकंड, मुझे लेबर चाहिए। अब लेबर मान लीजिए फाइव हंड्रेड पर डे के अकॉर्डिंग है, है ना। और मुझे चाहिए कैपिटल, यानी कि फाइव करोड़ या सिक्स करोड़। अब जब मैं फाइव करोड़ सिक्स करोड़ रुपए एस बी आई से लेता हूँ तो फिर वो उसके ऊपर चौदह परसेंट का इंटरेस्ट लेंगे, ठीक है, जितना भी अब उसका इंटरेस्ट बैठेगा वो लेंगे। अब नेक्स्ट हेडिंग है मनी सर्कुलर फ्लो इनकम, ठीक है, वित्तीय मध्यस्थों द्वारा पैसों का चक्रीय प्रवाह। अब मान लीजिए आपकी इनकम है फिफ्टी थाउजेंड, है ना, अब थर्टी थाउजेंड आप अपने पास सेव करके रख लेते हैं और बीस हज़ार रुपये आप एस बी आई में जमा कर देते हैं। अब जब आपने वहाँ पर एस बी आई में जमा कर दिया, या तो एस बी आई में जमा करते हैं या एल आई सी वगैरह ले लेते हैं या आप शेयर मार्केट में लगा देते हैं, ठीक है, तो इसे हम बोलते हैं F I, financial inter intermediaries, है ना। अब अब ये जो बड़ी बड़ी कंपनी होती हैं जैसे टाटा हुई, है ना, और भी कोई कंपनी हुई, तो ये क्या करते हैं, ये बैंक से लोन लेते हैं, है ना, क्रेडिट या डेबिट, या ये शेयर मार्केट में लगाते हैं, ठीक है, शेयर मार्केट में लगाते हैं या और भी चीज़ करते हैं, तो ये अपनी कंपनी वगैरह में लगाते हैं। तो इस तरीके से जो मनी है वो क्या हो रही है, सर्कुलर हो रही है। अब इसके बाद जब ये कंपनी में गई, अब वो कुछ भी अपना टाटा स्टील में या कहीं पर भी अपने पास वो उस पैसे को लगा लेते हैं, ठीक है, जो उन्होंने लोन पर लिया है।
ठीक है, फिर इस तरीके से वो अपना लोन देंगे जो कंपनी है, फिर वो वापस कस्टमर के पास चले आएगा, कस्टमर अपना पैसा लेगा। या ठीक है, अगर उन्होंने लोन लिया है तो लोन कर ऊपर, लोन के ऊपर जो है इंटरेस्ट लगता है, और अगर उन्होंने शेयर मार्केट में लगाया तो उस पर मिलता है डिविडेंड। इसके बारे में अभी आगे पढ़ेंगे। डिविडेंड शेयर के, शेयर मार्केट यानी कि शेयर में लगाने के लिए हम, हमें ध्यान रखना है डिविडेंड का, और इंटरेस्ट के लिए यानी कि लोन के लिए हमें ध्यान रखना है इंटरेस्ट का। तो इसे हम बोलते हैं मनी सर्कुलर फ्लो इनकम। ठीक है, और इस बीच में जो एल आई सी या एस बी आई बैंक वगैरह कोई सा भी या शेयर में इन्वेस्ट करना, ये जो भी चीज़ आ जाती है बीच में, उसे हम बोलते हैं एफ आई, फाइनेंशियल इंटरमीडियर्स। अब सपोज that आपके पास टमाटर होते हैं, अब टमाटर आप बैंक में जमा नहीं कर सकते थे, भाई बैंक वाले अगर जमा करते टमाटर या आलू तो वो ख़राब हो जाते। अब जमा होने के बाद अब टाटा कहता भाई मुझे तो टमाटर वगैरह चाहिए नहीं, मुझे तो एयरलाइंस बनानी है, मुझे तो आयरन का इन्वेंशन करना है, है ना। तो ये चीज़ होती है बार्टर सिस्टम में जो प्रॉब्लम क्रिएट करती है। अब लेकिन करेंसी है, करेंसी ख़राब नहीं होनी, मनी है, अब उसका यूज़ कोई और भी कर सकता है किसी और काम में भी। ये डिफरेंट हो गया हमारा बार्टर सिस्टम और मनी सिस्टम में। ठीक है, तो नेक्स्ट हेडिंग है कर्ज बाजार और वित्तीय बाजार का मूल आधार स्तंभ है क्या? पैसा। पैसा क्या है? कर्ज बाजार और वित्तीय बाजार का मूल आधार स्तंभ है। ठीक है, अब money is the basic of number first credit system यानी कि loan, number second financial markets. Financial market में क्या क्या चीज़ आती हैं? शेयर मार्केट, बॉन्ड मार्केट, ठीक है। और लोन के लिए क्या यूज़ होता है? क्रेडिट सिस्टम। लोन के लिए क्रेडिट सिस्टम और शेयर मार्केट के लिए, बॉन्ड मार्केट के लिए financial market, financial market, financial market. अब अपना जो money help in circular flow था उसके अंदर अगर गवर्नमेंट बीच में आ जाए तो फिर क्या होगा? अब देखिए गवर्नमेंट बीच में कैसे आएगी। अब जैसे मान लीजिए आपने कुछ अर्निंग करी, उसे बैंक में रखा, अब जितनी अर्निंग करी उसके अकॉर्डिंग गवर्नमेंट उसके ऊपर टैक्स लेगी। जब टैक्स लेगी तो गवर्नमेंट स्कूल का, स्कूल की हालत सही करेगी, स्कूल में बच्चों जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको, उनके लिए टेबलेट प्रोवाइड करेगी या कंप्यूटर प्रोवाइड करेगी। अब कंप्यूटर टेबलेट बनाने के लिए किसी बिजनेसमैन से बात करनी पड़ेगी, किसी कंपनी से बात करनी पड़ेगी। अब कंपनी उन्हें उन्हें क्या प्रोवाइड करेंगे, कंप्यूटर, लैपटॉप, जो भी उनकी रिक्वायरमेंट होगी उसके बेसिस पर वो टैक्स भी देंगी कंपनी गवर्नमेंट को। तो इस तरीके से ये फ्लो चलता रहेगा, ये सर्कुलर फ्लो, ठीक है। बीच में गवर्नमेंट भी आ गई तो ये और ज़्यादा रिफाइन हो गया, ठीक है। तो नेक्स्ट हेडिंग है money help in redistribution of national income, राष्ट्रीय आय के पुनर्वितरण में मदद करता है पैसा। सपोज that कोई किसान है, ठीक है, तो अब वो खेती कर रहा है, एक लाख रुपए कमा रहा है, तो उसके ऊपर ज़ीरो परसेंट इनकम टैक्स, उसका उसके ऊपर कोई भी इनकम टैक्स नहीं लगेगा। अब मान लीजिए कोई मिडिल क्लास है, मान लीजिए वो सात आठ नौ लाख रुपए कमा रहे हैं, तो उनके ऊपर फाइव टू ट्वेंटी परसेंट जितना भी मतलब होता है उनके ऊपर वो टैक्स लगेगा। अब मान लीजिए कोई कंपनी है, बड़ी कंपनी है, जैसे टाटा, अंबानी, अडानी की कंपनी है, है ना, तो इनके ऊपर ज़्यादा टैक्स लगता है, थर्टी परसेंट टैक्स लगता है, ठीक है। तो thirty percent income tax on rich, अमीरों की आय पर ज़्यादा आयकर लगता है, ठीक है, उनकी आईटी फैक्ट्रीज पर। अब जब ये इतना टैक्स आएगा तो फिर वो किसानों को पैसे दिए जाएँगे, है ना, यानी कि किसानों को, किसानों के लिए कोई योजना वगैरह बनाई जाएगी, कोई स्कीम निकाली जाएगी और वो पैसा उनको दिया जाएगा। इस तरीके से ये सर्कुलर होता है, ठीक है। तो use rupees for poverty removal, अमीरों से टैक्स में पैसा लेकर गरीब कल्याण योजना में लगाएँगे, ठीक है, अमीरों से पैसे लेंगे और गरीब कल्याण योजना में लगाएँगे गरीबों के लिए। या अब जैसे आपने सुना होगा पीएम किसान योजना, six thousand per year to, है ना, यानी कि छः हज़ार रुपये पर ईयर के हिसाब से किसानों को मिल रहे थे, मिल रहे हैं। अब हम रिवाइज़ कर लेते हैं हमने क्या क्या पढ़ा है शॉर्ट में, है ना। अब जैसे हमने आपको प्राइमरी बताया है, प्राइमरी में दो चीज़ें थी, एक तो था measure of value, medium of exchange. Measure of value में था, अब जैसे मान लीजिए हम किसी भी चीज़ को, कोई <clears throat> चीज़ को किसी को एम एल में वैल्यू वॉल्यूम में मेज़र कर रहे थे, किसी को रुपीज़ में, किसी को वेट में, ठीक है। और मीडियम ऑफ एक्सचेंज था जो उन दोनों के बीच में माध्यम का काम करेगा, है ना, मीडियम का काम कर रहा था, यानी कि मनी, है ना। हमने मान लीजिए टमाटर, टमाटर को बेचना है और फिर हमें आम खरीदना है, तो यानी कि बीच में जो काम कर रहा है वो मनी, यानी कि वो उसका हो गया मीडियम, माध्यम।
अब नेक्स्ट था सेकेंडरी यानी कि S T D, store value, यानी कि कोई सोल्जर अपनी सैलरी को स्टोर कर रहा है, एक जगह सेव कर रहा है, रख रहा है, सेविंग कर रहा है। नंबर दो ट्रांसफ़र वैल्यू, यानी कि वो अपनी फैमिली में अपनी फैमिली को ट्रांसफ़र कर रहा है पैसों को, है ना, कश्मीर से कन्याकुमारी तक, जहाँ पर भी उनका घर है। Number third def deferred payments, ठीक है, यानी कि अब मान लीजिए कोई चीज़ खरीद रहे हैं, यानी कि आईफोन या बाइक वगैरह, तो उसके लिए क्या ले रहे हैं, लोन ले रहे हैं। अब जब लोन लिया तो उसके ऊपर इंटरेस्ट लगा, जितना भी परसेंट लगना है।